What's up guys, West back here, welcome to VFX 101। आज आपसे Adobe After Effects की एक स्क्रिप्ट शेयर करने जा रहा हूँ, ब्रीज, जिसका काम क्या है, Cloth Simulation क्रिएट करना, थोड़ी सी विंड ऐड कर देना आपके ऑब्जेक्ट में। तो चलो स्टार्ट करते हैं। जस्ट हमने करना क्या है, जो भी ऑब्जेक्ट है हमारा जिसमें विंड ऐड करनी है, उस ऑब्जेक्ट को with the help of pen tool simple select कर लेना है, कुछ इस तरह से। देन राइट पे हमारे पास पैनल ओपन है ब्रीज का, उसमें सेलेक्ट करेंगे विंड की डायरेक्शन लेफ्ट, देन प्रीसेट भी सिलेक्ट कर लेते हैं, then hit apply, then press zero key for a ramp preview. टना, तो ये बड़ी जल्दी हो गया है। टू डी एनिमेटर्स तो आपके लिए काफ़ी कुछ बेहतर होने वाला है। कुछ अब बेहतर तरीके से बताता हूँ। देखिए जी, टू लेयर्स है। फर्स्ट वन हमारा बीजी है बैकग्राउंड, सेकंड पे हमारा निंजा है। जस्ट लेयर को सिलेक्ट किया, देन एक काम करते हैं Windows extension and we have a breeze है। सिंपल इस पर क्लिक कीजिए, then wait for a few second, ये लोड हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देखोगे डिफरेंट ऑप्शन है, लेकिन हमने क्या करना है, पेन टूल सेलेक्ट करना है और मेक श्योर जो लेयर को एनिमेट करना चाह रहे हो, विंड अप्लाई करना चाह रहे हो, वो आपके पास सेलेक्ट हो। देन फिर हम क्या करेंगे, वो स्पेसिफिक एरिया जस्ट मास्क कर लेंगे, सिंपल सा, ठीक है। और मेरे साथ जुड़े रहिएगा, मैं आपको इसको और डिटेल में बताता रहूँगा। ये स्पेसिफिक एरिया मास्क हो गया, देन हमने देखना है इसकी डायरेक्शन क्या है, again left, then this one. और फिलहाल हम एक काम करते हैं कि यहाँ के ले लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल काफ़ी सारे एग्जाम्पल हैं, हम डिफॉल्ट पे रखते हैं। देन यहाँ के सिंपल अप्लाई कर लेते हैं, then press zero for a number, for a ramp preview, sorry, like this हो गया। लेकिन एक छोटा सा इशू आ रहा है, आप लोग नोट करो, इसकी एजेस में मुझे बैकग्राउंड नजर आ रहा है, क्योंकि ज़ाहिर से मास्क हुआ, जब वेव बनती है तो जाहिर सी बात है वो थोड़ा बहुत तो मतलब होगा। तो अब उसके लिए हमारे पास ब्रीज सेटिंग है, तो यहाँ आके काफ़ी सारी सेटिंग है जिसमें है मास्क रिफाइन, यानी एजेस को फेदर करना और उसकी एक्सपेंशन को बढ़ाना। तो जस्ट थोड़ा बहुत फेदर बढ़ा देंगे, थोड़ा बहुत एक्सपेंशन, तो आप देखोगे ये इस तरह से ओवरलैप हो जाएगा, जिसकी वजह से सीन हमारा कंटिन्यू सेट हो जाएगा। तो ये आपके पास एक बेस्ट जो है ना स्क्रिप्ट है इस तरह की एनिमेशन क्रिएट करने के लिए। नेक्स्ट है थोड़ा सा और अब एडवांस पे आता है। यहाँ हमने देखा कि एक निंजा है और उसका जो हेयर है वो कुछ इस तरह से है, उसको भी हमने मास्क कर लिया, देन कुछ इस तरह से मास्क। देन इस बार जो है राइट साइड हमें चूज करना पड़ेगी, क्योंकि हेयर फॉल या हेयर विंड का वो राइट साइड पे। देन यहाँ आके हम थोड़ा सा स्लो मोशन है या, या एरेटिक विंड ले लेते हैं, then hit apply, then press zero. तो अब देखो कुछ इस तरह से वेव जनरेट हो रही है। मुझे ना इसकी जो स्पीड है वो थोड़ी सी कम करनी है, तो जस्ट ये क्लोज करते हैं हम सेलेक्ट, और यहाँ आके स्पीड और इसकी हाइट टेन हम कम कर लेते हैं। हाँ अब बेहतर है, स्पीड ना भी करें, हाइट ज़्यादा थी तो wave just like a flag cloth लग रहा था, तो ये काफ़ी ज़बरदस्त हो गया। अब जब इतनी विंड होती है तो ऑब्जेक्ट स्टैटिक नहीं होता, थोड़ा सा मूव हो रहा होता है। तो जस्ट हमने क्या किया, अपनी जो टॉप की बहुत लेयर्स हैं उनको सिलेक्ट किया और इनको कर लिया pre compose, control shift C press कर लें। देन उसके बाद आपने जाना है सिंपल सा इसको मास्क आपने यहाँ पे सिलेक्ट करना है और इतना एरिया लेना है जितना वो स्टैटिक रहे।
ठीक है, लेग इतनी ज़्यादा मूव नहीं होती, सिर्फ अपर बॉडी होती है। सिलेक्ट किया, देन उसके बाद आपने क्या करना है कि यहाँ आने के बाद just click and slow motion, और जस्ट जो डायरेक्शन होगा विंड का वो हम टॉप रखेंगे। देन सिंपल जाके हमने करना है इसको अप्लाई। देन अब आप देखोगे कि कुछ इस तरह से जस्ट लाइक अ मूव होना शुरू हो जाएगा। तो अब थोड़ा सा डायनामिक सीन बन जाता है, है ना कूल। एक और एग्जाम्पल देखिए, ये ना आपको हेल्प करेगा बहुत। अब यहाँ पे थ्री लेयर्स है। फर्स्ट वन हमारा बैकग्राउंड, सेकंड हमारा इसका जो सुपर हीरो उसका कैप विजर्ड का, then second one is our wizard. Simple बहुत लेयर लिया। अब यहाँ पे दो डायमेंशन है, ठीक है, लेफ्ट एंड राइट। तो पहले हमने लेफ्ट राइट वाला सेलेक्ट किया, देन राइट डायरेक्शन ली, और कोई भी प्रीसेट आप यूज कर लें जो आप चाहें। देन राइट आपने लेना है, देन हिट अप्लाई, देन उसके बाद अब आप देखोगे कि लेफ्ट ऑटोमेटिकली आ गया है, देन वो राइट आपके पास एनिमेट हो रहा है। तो लेफ्ट वाला है बॉटम लेयर, तो इसको आप क्या कर दें, मास्क डिलीट कर दें, टॉप लेयर को हाइड कर देता हूं। देन यहां आके अब हम सिलेक्ट कर लेते हैं लेफ्ट, और उसके बाद जस्ट यहां के आपने लेफ्ट डायरेक्शन ली, देन अप्लाई, और अब अगेन हम बॉटम जो लेयर है उसको डिलीट कर देंगे। तो यानी कि टू लेयर्स हो गई, लेफ्ट एंड राइट, ठीक है। और यहाँ पे भी थोड़ा सा क्या है, वेव ज़्यादा है और इसकी जो हाइट है ना वो ज़्यादा है, जिसकी वजह से हो क्या रहा है कि थोड़ा सा या स्पीड उसको हम थोड़ा सा देख लेंगे तो ये इस तरह से वेव बनना शुरू। तो टू लेयर्स पे इस तरह से काम होता है। देन टॉप पे हमारे पास है ऑब्जेक्ट। अब इसको एक काम कर लेते हैं, इन तीनों लेयर्स को सिलेक्ट कर लेते हैं, इनको प्री कंपोज कर लेते हैं। देन सिंपल इसको नेम दे देते हैं, नेम ज़रूर दिया करें लेयर्स को, सब्जेक्ट्स को ग्रुपिंग करते वक्त आप नेम ज़रूर दिया करें, विजर्ड, देन अप्लाई पोजीशन की, देन ये मेरा लास्ट फ्रेम होना चाहिए, और उसके बाद जस्ट टॉप पे ले गए, देन जीरो, वाओ। देन कुछ ऐड करें वीएफएक्स तो कुछ ऐसा बन जाना है लाइक दिस। तो आई होप आज की जो क्लास है ना, आज की जो वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। लाइक करो, शेयर करो इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करो VFX101 को, और बेल आइकन पे क्लिक करना मत भूलना। Thank you.